हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 19 अक्टूबर 2020 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट RajasthanCurrentaffairs होंगे उन सारों की चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं। ये करंट अफेयर का वीडियो राजस्थान के सभी भर्ती के लिए जो आगामी भर्ती आने वाली है, साथ ही जो वर्तमान में भर्तियां चल रही है जिनका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है, उन सभी के लिए ये काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। जैसे आरएएस, पटवार, रीट, Rajasthan high court, Rajasthan police, Rajasthan LDC, इन सभी भर्तियों के लिए ये सीरीज जो है करंट अफेयर की ये काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आजकल हम देख रहे हैं कि करंट अफेयर चाहे वो इंडिया लेवल का हो या राजस्थान लेवल का हो, सारे ही एग्जाम्स में पूछा जा रहा है। छह से सात क्वेश्चन आपको करंट अफेयर से हर एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको डेली बेसिस पे पीडीएफ मिलती रहे, ताकि आप अच्छे से इसका रिवीजन कर सकें। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऑल बेल आइकन के ऊपर जरूर क्लिक करिएगा ताकि हमारी तरफ से जो जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अपडेट होती है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि देश का पहला जिला जहां बेटियों के नाम पर मंदिर है, यानी कि हमारे देश में ऐसा कौन सा जिला है जहां पर बेटियों के नाम पर मंदिर है, तो उसका आंसर है नागौर। जी हाँ, हमारे राजस्थान का नागौर जिला ऐसा है जहां पर बेटियों के नाम पर एक मंदिर बने हुए हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे नागौर देश का पहला जिला है जहां पर बेटियों के नाम पर मंदिर है। मीरा, कर्मा, फूलाबाई और रानाबाई इन जैसे मंदिर यहाँ पे बने हुए हैं, तो आप इसका ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रादेशिक भाषा में मुफ्त या मुफ्त है जी, यहाँ पे फ्री है, यानी कि फ्री में कोर्स शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बनेगा? प्रादेशिक भाषा में मुफ्त में कोर्स शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है राजस्थान। जी हाँ, राजस्थान एक ऐसा राज्य अभी बनेगा जो कि प्रादेशिक भाषा में मुफ्त कोर्स शुरू करने वाला है। ये ट्रिपल IT Kota के द्वारा कोर्सेज प्रोवाइड किए जाएंगे। इसमें लगभग 17 से लेके 18 कोर्सेज होंगे, जिसमें हम मशीन लर्निंग हो गया, डाटा एंट्री का हो गया, या फिर अकाउंट्स से रिलेटेड हो गया, कंप्यूटर से रिलेटेड हो गया, इन सारों की आपको कोर्सेज करवाए जाएंगे, वो भी मुफ्त में करवाए जाएंगे और इसके सर्टिफिकेट जो है वो ट्रिपल IT Kota के द्वारा दिए जाएंगे। तो राजस्थान ऐसा पहला देश का राज्य बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय खेलों में प्रदेश का नाम रोशन करने वाले तेरह खिलाड़ियों को कितनी बीघा भूमि का आवंटन किया गया है? ये काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो आपको इसको ध्यान में रखेंगे कि जो भी हमारे प्रदेश के अंतर्राष्ट्रीय खेलों में जिन्होंने भी हमारे प्रदेश का नाम रोशन किया है, ऐसे तेरह खिलाड़ियों को सेलेक्ट किया गया है और उनको 25 बीघा भूमि जो है वो आवंटन उनको दी जाएगी। और ये जो भूमि है ये इंदिरा गांधी जो नहर है हमारी उसके आसपास के जगहों के पास में दी जाने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य सरकार के नवाचार नो मास्क नो एंट्री को किस देश की सरकार ने भी अपनाया है? यानी कि हमारे प्रदेश द्वारा जो नो मास्क नो एंट्री जो एक योजना, ये फिर एक नवाचार, एक शिष्टाचार जो चालू किया गया था हमारे अशोक गहलोत सरकार के द्वारा, ये अभी इंग्लैंड देश ने भी अपनाया है, यानी कि इंग्लैंड ने भी इसका अनुकरण किया है। तो ये हमारे लिए बहुत ही बड़ी बात है कि बड़े-बड़े देश जो डेवलप्ड कंट्री है वो भी हमारी छोटी-छोटी जो परियोजनाएं हैं, छोटे-छोटे जो, जो भी नवाचार है उन सभी को अपना रही है। तो नो मास्क नो एंट्री को इंग्लैंड ने भी अपनाया है। सो ये था आज का करंट अफेयर राजस्थान से रिलेटेड। ये जो भी हमने आपको क्वेश्चंस बताए सब उसके आंसर आप ज़रूर अपने कॉपी में नोट कर दीजिएगा, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और इसका रिवीजन आप बार-बार करते रहिएगा ताकि करंट अफेयर्स आपको अच्छे से याद हो जाए। जैसे आप लिख लेंगे तो उसके बाद आपको करंट अफेयर भूलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। साथ ही इसका रिवीजन भी बार-बार आप करते रहे। टेलीग्राम चैनल से आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके उसको बार-बार दोहराते रहे। तो आज का ये वीडियो था और कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you so much.